हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। स्वागत है आप सबका Rishton Ka Rock Star इस चैनल पर। और आज है संडे का दिन और आपको पता है कि संडे का दिन मतलब बहुत बिजी डे। हाँ, स्टूडेंट्स के लिए तो ये रेस्ट करने का दिन होता है, लेकिन हम सब के लिए बहुत ज़्यादा बिजी होता है क्योंकि पूरे हफ्ते का जो भी काम होता है ना वो हमें करना पड़ता है सिर्फ और सिर्फ संडे को। और आज जो काम है वो है घर शिफ्टिंग का। आज मुझे घर शिफ्ट करना है, इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा बिजी रहने वाला हूँ। एक वेट वेट वेट, कहीं आपको ऐसा तो नहीं लग रहा कि मैं अपना घर शिफ्ट करने वाला नहीं? मैं आपको दिखाता हूँ कि घर शिफ्ट किसका करना है। आइए, तो ये है वो जिनका घर शिफ्ट करना है। आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पर अंडे दे चुकी है और ये अक्सर इनकी आदत हो चुकी है कि हर 2-4 दिन के बाद, मतलब जैसे बच्चे उड़ जाते हैं ना, उसके बाद फिर आकर के ये अंडे दे जाएंगे, पूरा का पूरा बालकनी ख़राब करके रख देते हैं। इसीलिए आज मैं इनके घर को शिफ्ट करने वाला हूँ। कहाँ शिफ्ट करूँगा? ऊपर शिफ्ट करूँगा, उधर छत के तरफ, जिससे कि किसी तरह की दिक्कत ना आए। क्योंकि एक बार बच्चे हो जाते हैं ना तो पूरा का पूरा बालकनी यूज़ करने लायक नहीं रहता, इतना गंदा हो जाता है ये। तो आज मैं इन्हीं के घर की शिफ्ट करने वाला हूँ। अभी इनके घर के लिए जिस तरीके से घोंसला बना के रखी है ना, उसी तरीके से मैं एक आर्टिफिशियल घोंसला बनाने जा रहा हूँ। और इसके बाद इस महाशय को भी पकड़ूंगा, इन्हें पकड़ करके ऊपर लेकर जाना है क्योंकि मेरे साथ उड़कर तो जाएगी नहीं। तो आप इस ब्लॉग में बने रहना, इनको पकड़ते हुए भी दिखाऊंगा, इनके घोंसले को शिफ्ट करते हुए भी दिखाऊंगा और कहाँ रख रहा हूँ ये भी आपको दिखाऊंगा। तो ब्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, कुछ नया और यूनिक होने वाला है, इसलिए पूरे वीडियो पर बने रहिएगा। तो चलिए, सबसे पहले मैं इनके घोंसले को दिखा रहा हूँ कि आखिर किस तरह का घोंसला मैं बनाने वाला हूँ। इस डब्बे का इस्तेमाल करूँगा मैं उनका घोंसला बनाने के लिए और इसी में मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। जैसे मान लीजिए कि ये है, इसमें मैं अभी एक आर्टिफिशियल घोंसला बनाऊंगा, जैसे कबूतर बनाते हैं ना, जैसे इन लोगों को रहना पसंद है। और उसके बाद मैं शिफ्ट करने वाला हूँ, तो ब्लॉग में बने रहिएगा, मैं दिखाता हूँ कि आखिर मैं कहाँ शिफ्ट करने जा रहा हूँ इनको। पहले इसमें घोंसला तो बना लूँ, आइए चलते हैं। दोस्तों मैं आ गया हूँ अब यहाँ गेट से बाहर और इस डब्बे में अभी भरना है रेत, जिससे कि रेत को लेकर के उसके बाद कुछ टहनियाँ रख करके, क्योंकि कबूतर जो घोंसले बनाते हैं ना दोस्तों, वो घास फूस के नहीं बनाते, वो लकड़ियों के बनाते हैं। और आप देख सकते हो कि अब मैं यहाँ पर पूरे के पूरे मेरे पीछे आप पूरे बिल्डिंग को देख सकते हो। और इस बिल्डिंग में सबसे अपर फ्लोर जो है ना, बिल्कुल ऊपर जो आपको फ्लोर दिख रहा है, वहाँ पर मैं इस घोंसले को रखने जा रहा हूँ। और उस जगह पर मैं आपको ऐसे दिखा सकता हूँ, वो बिल्कुल ऊपर वाला फ्लोर, वहाँ पर मैं अभी इस घोंसले को रखूँगा और साथ ही साथ उन कबूतर और उनके अंडे को भी ले करके जाऊँगा। तो एक बार इसमें मैं सैंड फिल कर लूँ, पहले आर्टिफिशियल घोंसला बना लेता हूँ, फिर आपसे <laughs> बात करते हैं। अब आप देख सकते हो दोस्तों कि मैंने यहाँ घोंसला बना लिया, क्योंकि कबूतर ऐसे ही घोंसले बनाते हैं, इसलिए मैंने ऐसा बनाया है। ये बाकी पक्षियों की तरह नहीं बनाते हैं जो बहुत ही अच्छे से वो गढ़ कर बनाया जाता है, वैसा कुछ नहीं है। अब इस घोंसले को मैं रखूँगा वहाँ ऊपर। ऊपर जाना है मुझे, लेकिन एक मुश्किल ये है कि मैं इसे लिफ्ट से लेकर नहीं जा सकता। ऐसे में वो पक्षी नहीं समझ पाएगी कि वो कौन से फ्लोर पर है। इसे मुझे लेकर जाना होगा सीढ़ियों से, बहुत ज़्यादा ऊपर है और मुझे सीढ़ियों से यहाँ पर चढ़ना होगा। दोस्तों देख सकते हो कि मैंने घोंसला तो बना दिया है, लेकिन अब मुझे अपने घर से उस कबूतरनी को अंडों के साथ लेकर के मुझे जाना है उस सबसे अपर फ्लोर पर, यानी जो टॉप मोस्ट फ्लोर है उस पर जाना है। तो पैदल से चलना होगा, कष्ट तो होगा क्योंकि घर की शिफ्टिंग इतना आसान भी नहीं है। तो आइए चलते हैं। अब मैं पहुंच गया अपने फ्लैट पर। इसको पहले यहाँ रख देता हूँ। अब इसे होगा खोलने की बारी। चाबी चाबी चाबी, ये रहा। अब मुझे उन्हें पकड़ना है और आप भी शोर मत करना, क्योंकि जब तक मैं इन्हें पकड़ूंगा नहीं, अगर मान लो कि मैं इन्हें नहीं पकड़ा और अंडा रख करके आ गया, तो ये कबूतरनी अंडे के वियोग में रोते रहेगी और चिल्लाते रहेगी जब तक कि इसे इसका अंडा ना मिल जाए। इसीलिए मुझे अंडे के साथ साथ इसे भी पकड़ करके ऊपर लेकर के जाना है। आप देख सकते हो मैं जैसे जैसे सामने जा रहा हूँ, एक बार मैं सामने जाके आपको दिखाता हूँ कि आखिर इसका रिएक्शन क्या होता है। देखो मेरे जाते ही ये पीछे उड़ गई, अब जाने की तैयारी कर रही है, उधर भागने की तैयारी करेगी। देखना, ये देखो, यही दिक्कत है कि अब जैसे बाहर निकल गई ना, अब जैसे मैं जाऊंगा ना वो, हालांकि ये जल्दी कबूतरनी अपने अंडे छोड़ते नहीं हैं, ये लड़ पड़ते हैं, लड़ाई करने लगता है, लेकिन ये एक्चुअली मेरे से एक बार इससे पहले डर चुकी है, इसीलिए भाग रही है। और ऐसे में सीधे उड़ करके वहाँ चली जाएगी उस बालकनी में, तो मैं कैसे लेकर के जाऊँगा, शिफ्टिंग कैसे करूँगा। तो मुझे इसके लिए इस अंडे को यहीं रखना होगा जब तक ये अंडे पर बैठती नहीं है।
अरे अरे पकड़ लिया।
मैंने पकड़ लिया है सामने।
<laughs>
अब मैंने इसे पकड़ लिया है। अब इसके अंडे को मैं उस घोंसले में रख करके शिफ्ट करूंगा। दोस्तों आप ये मत समझना कि मैं इस पे अत्याचार कर रहा हूँ, बिल्कुल नहीं। मैं इसके अंडे को इसके मम्मी के साथ साथ बिल्कुल सही सलामत बिल्कुल टॉप फ्लोर पर शिफ्ट करने वाला हूँ। और इसीलिए मैंने इस प्यारे से कुछ को पकड़ा है और मैंने इसे ज़्यादा जोर से भी नहीं दबाया है, बिल्कुल ऐसे पकड़ा है क्योंकि कबूतर के जो पंख होते हैं ना बहुत ज़्यादा मजबूत होते हैं। अगर मैंने ज़रा सा धीरे पकड़ा इसको तो ये इसे छुड़ा करके, आप देख सकते हो कैसे कोशिश कर रही है बहुत ज़्यादा। तो चलो मैं इससे पहले कि ये मेरे हाथ से छूटे, मैं इसे ऊपर शिफ्ट करता हूँ अंडे के साथ। तो आओ अंडे की शिफ्टिंग की बारी है। देख सकते हो आखिर घर शिफ्टिंग का काम संडे का सक्सेसफुल होने वाला है। आप तो चलो आगे चलते हैं, टॉप फ्लोर पर मिलते हैं आपसे। इसका क्लोज शॉट लेना मेरा नुन्नू मुन्नू। इसके बाद इनके बच्चों का फेस रिवील भी करवाएंगे, ठीक है। <laughs> आप देख सकते हो। तो इनको सबसे बड़ी बात है ना कि इनको सीढ़ियों से लेके जाना है, लिफ्ट से नहीं लेकर जा सकता। अच्छा चलो चलते हैं, घर शिफ्ट करना है, घर शिफ्ट करना है, घर शिफ्ट करना है। अरे नए घर में जा रही है ये। आप लिफ्ट से आ जाओ, मैं सीढ़ियों से चढ़ता हूँ, ठीक है? आप लिफ्ट से आ जाओ। मेरा पैर भी दुख गया, हाथ भी दुख गया, इतने ऊपर आते थे थक गया हूँ मैं दोस्तों। अब ऊपर चलते हैं, यहाँ शिफ्ट करने हैं। अच्छा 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 अच्छा, आप देख सकते हो ऊपर तो लॉक लगा हुआ है। अब लॉक लगा हुआ तो क्या करें, इनको यहीं रख देता हूँ, तो बेस्ट जगह है इनके लिए। और रिलैक्स।
नो, मैं उठ जाएगी नो।
सबसे बड़ी बात पता है, इसे पता चल गया कि इनके अंडे कहाँ पर हैं, और इसे मैं यहाँ रखूंगा, लेकिन रखते ही ये उड़ जाएगी। और उड़ते हुए आप कवर भी करना इसको, नहीं ये उधर जाएगी उड़कर।
मैं नहीं कवर करूँगी।
आप सबसे पहले मैं दिखा दूँ इसके अंडे कहाँ पर है। बाबू देख लो अंडे कहाँ पर है।
मैं नहीं गिर उधर।
हाँ मैं थक गया हूँ, आप थोड़ा दूर से शूट ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं इन्हें यहाँ पर रखने वाला हूँ, लेकिन ये उड़ के भागेगी।
नहीं,
और अंडा इसको क्लोज शॉट लो। आप देख सकते हो कि अब इसको यहाँ मैं रख रहा हूँ। बैठ जा बैठ जा बैठ जा बैठ जा। हाँ अरे वाह, वो तो वहां चली गई अंदर। खैर इसे पता है कि इसका अंडा कहाँ है, यही बहुत बड़ी बात है।
वो खुद ही भाग गई।
और अब ये यहीं रहेगा, सेफ रहेगा। यहाँ पर बिल्ली वगैरह कुछ नहीं आते, क्योंकि बहुत ऊपर एरिया है, करीब 15th मतलब 15 नंबर फ्लोर है, इसलिए बिल्ली और जानवरों को कोई खतरा नहीं है। देखो दोस्तों, मैं आपको दिखा दूं कि ये बिल्कुल टॉप फ्लोर ही है, आप यकीन कर जाओगे। अब आप देख सकते हो, यहाँ से मैं बाहर का पूरा नज़ारा आपको दिखा रहा हूँ कि हम रियल में टॉप फ्लोर पर है। आप देख सकते हो हर्षनाथ की पहाड़ियाँ, और इधर इस तरफ पीछे की तरफ जिन माता की में मंदिर है, और यहाँ से 30 किलोमीटर दूर ही खाटू श्याम जी का मंदिर आता है। मैं दिखाऊं कि आखिर मैं कहाँ से आया हूँ। वो नीचे वाले फ्लोर, वहाँ से मैं आया हूँ। और वहाँ पर आप देख सकते हो कि दो गमले रखे हुए हैं, वहाँ से अभी यहाँ तक हम पहुँचे। थक गया हूँ, अब मैं चलता हूँ वापस अपने फ्लैट में। ऐसा नहीं है कि मैं इसे अकेला छोड़ रहा हूँ, इसे थोड़ी देर बाद मैं फिर आऊँगा देखने के लिए कि क्या ये सच में अपने अंडों के पास बैठी है या नहीं बैठी है। अगर बिल्कुल एक दिन तक अगर वो नहीं बैठेगी तो वापस से मुझे लेकर के जाना पड़ेगा, क्योंकि ये भूल सकती है अंडे को, <laughs> मैं तो नहीं भूल सकता ना। तो चलो नीचे चलते हैं। तो फाइनली हाउस शिफ्टिंग का काम हो गया है और अब मैं जा रहा हूँ नहाने, और नहाने के बाद का जो व्लॉग होगा वो आपको मिलेगा अगले वीडियो में। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हो और व्लॉग अगर अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं Rishton Ka Rock Star में एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you so much.